नमस्कार, दिनांक 6 जून 2023। कैबिनेट मंत्री को प्रेस वार्ता में दिव्यांग ने गिनाई कांग्रेस सरकार की उपलब्धियाँ, हर दिव्यांग को पेंशन डबल की। चुनाव से पहले समाजों को साधने की भाजपा का दाव रविवार को अशोकनगर में उल्टा पड़ गया। यहाँ जिले के पाल समाजजनों से मुलाकात करने आए कैबिनेट मंत्री दर्जा प्राप्त शैलान सिंह पाल को प्रेस वार्ता में उन्हीं के समाज के एक व्यक्ति ने कांग्रेस सरकार की उपलब्धियाँ गिन डाली। अचानक हुए इस वाक्यों को देखकर प्रेस वार्ता कर रहे नेता भी कुछ समय के लिए सकपका गए और बीच में बोल रहे दिव्यांग समाजजन को चुप कराने का प्रयास करते रहे। इसके बाद राज्य मंत्री दर्जा प्राप्त शैलान सिंह और उनके साथ मौजूद पाल समाज के पदाधिकारी इस बात को नज़रअंदाज करने का प्रयास करते रहे। ज्ञात है शैलान सिंह ने अशोकनगर में आकर पहले समाज के वरिष्ठ जनों की बैठक ली। उसके बाद प्रेस वार्ता में पुराने रेस्ट हाउस पर पत्रकारों से चर्चा करते हुए भाजपा सरकार को उपलब्धियों गिना रहे थे। तभी शैलान सिंह के साथ में आए पाल समाज के सुरेश पाल खुद को रोक नहीं सके। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि आने वाले चुनाव में मध्य प्रदेश के कांग्रेस की सरकार बनेगी। धन्यवाद। नमस्कार, दिनांक 6 जून 2023। हाथ नहीं फिर भी लिखावट सुंदर, बगैर राइटर के खुद ने बारहवीं पास कर डाली। मन की आंखों से मेरिट सूची में बनाया स्थान, दसवीं और बारहवीं में पाए उच्च अंक। अनिल धावरा, मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता है, हौसले में उड़ान होती है। जी हाँ, सफलता किसी के हाथ और पैर की मोहताज नहीं होती, बल्कि उसके पाने के लिए हौसले में दम होना ज़रूरी है। यहाँ हम ऐसी ही युवक की कहानी बताने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी शारीरिक कमियों के बदले अपने जज्बे, जुनून और हौसलों से अपने सपनों को आकार दिया और सफलता की एक नई कहानी लिख डाली। पाँच हज़ार रुपये माह कमाई भी। युग पुरुष धाम की प्राचार्य डॉक्टर अनीता शर्मा बताते हैं कि धार के पास के गांव में साल 2008 में शिवा की शिवा को उसकी माँ छोड़ गई थी। परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। तब शिवा महज सात साल का होगा। उसे हमने आत्मनिर्भर बनाया। आज स्थिति यह है कि यही आश्रम में काम भी करते हैं और किसी पर निर्भर नहीं है। वह यहाँ से पीटी टीचर की भूमिका में है और बच्चों को पीटी सिखाते हैं। इसे, उसे इसके लिए संस्था से पाँच हज़ार रुपये माह वेतन के रूप में मिलता है। उसे कराते में भी विशेष रुचि है और पिछले छः माह से ट्रेनिंग के लिए क्लास भी ज्वाइन कर चुका है। आसमान छूने का हौसला रखता। जन्म से दोनों हाथ नहीं, ऐसे में आप सोच सकते हैं कि एमपी बोर्ड परीक्षा में बिगर किसी की मदद लिए कई छात्र सिक्सटी पर प्रतिशत अंक हासिल कर सकता है। जी हाँ, ऐसा करने वाला योग इंदौर में मौजूद है। श्री युग पुरुष धाम से अपने एक हाथ, जो नाम मात्र कहने का हाथ है, जिसमें महज एक अंगुली मौजूद है, इसी एक अंगुली को उसके अपने सहारा बना लिया और खुद के दम पर जीवन की परीक्षा नहीं, एमपी बोर्ड की कक्षा बारहवीं की परीक्षा पास कर ली। इस छात्र का नाम है शिवा अनारे। शिवा अब अपनी आगे की पढ़ाई के लिए कॉलेज तलाश रहा है। वह बैंकिंग सेक्टर में जाना चाहता है और अपने जैसे लोगों को मदद के लिए कुछ, बहुत कुछ करने का उसके दिल में अरमान है। शिवा बताते हैं कि शुरू से ही पढ़ाई में उसका लगाव रहा है। उसे अंग्रेजी विषय बहुत पसंद है। कक्षा बारहवीं कॉमर्स जैसे विषय लेकर पढ़ाई की और सिक्सटी फोर प्रतिशत अंक के साथ अपनी संस्था ही नहीं, शासकीय सुभाष स्कूल का नाम भी रोशन किया। दिव्यांगों को कभी उसके अपने कमजोरी नहीं बनाने दी। हमेशा ही उत्साह और जोश से भरपूर रहने वाला शिवा कहता है कि वह अपने सभी कार्य बगैर किसी की मदद करता है। तभी तो उसके केवल अपने हौसलों के दम पर जीवन की तमाम विपरीत हालातों का रुख मोड़ दिया। शिवा की ट्यूशन देकर पढ़ाई करने वाली शिक्षिका अर्पिता शुक्ला कहती है कि शिवा के हाथ नहीं लेकिन आसमान छूने का हौसला रखता है। उसके पढ़ाई के प्रति जुनून देखते ही बनता है। वह एक उंगली से पेन पकड़ता है। सामान्य बच्चों से अच्छी लिखावट है। कक्षा बारहवीं में सफलता उसके अपने दम पर ही पाई है। धन्यवाद। नमस्कार। दिनांक 6 जून 2023। खुद दिव्यांग होने के बावजूद हजारों दिव्यांगों को अपने पैरों पर खड़ा कर चुके हैं लिम्बुया के घनश्याम खटीक। खुद कुछ लोग खुद अक्षम होने के बावजूद हजारों लोगों को सक्षम बनाने की कुव्वत रखते हैं। ऐसी ही एक व्यक्ति है घनश्याम खटीक। समाज में दिव्यांगजन कई तरह के संघर्ष करते हुए अपना जीवन यापन करते हैं। दरअसल शारीरिक रूप से अक्षम लोगों के लिए शिक्षा और भरण पोषण करना बहुत मुश्किल होता है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए राजस्थान के पाली ज़िले के छोटे से गांव लिम्बिया के रहने वाले दिव्यांग घनश्याम खटीक ने दिव्यांगों की समस्या को देखते हुए एक अनूठा कदम उठाया है। वो कदम है हर ज़रूरतमंद दिव्यांगों को रोज़गार उपलब्ध करवाना। इसी उद्देश्य से अब तक घनश्याम ने पिछले तीन सालों में 245 दिव्यांगों को रोज़गार से जोड़ा, जो कि राजस्थान से ही नहीं, भारत के अलग अलग राज्यों से है और अपने पैर पर खड़ा किया। खुद दिव्यांग है, उसके बावजूद भी हर निजी कंपनी से संपर्क करके, उनसे बात करके दिव्यांगों को निजी क्षेत्र में रोज़गार दे रहे हैं। इस कार्य के लिए खुद सारा काम अपने स्तर से करते हैं। बस घनश्याम का एक ही सपना है, प्रत्येक दिव्यांग कुछ ना कुछ करे। दूसरों के सामने हाथ फैलाने से अच्छा है अपने हाथों से हुनर से कुछ करे। इस कार्य के लिए उन्हें अभी हाल ही में खटीक समाज गोपालपुरा बाईपास के द्वारा सम्मानित भी किया गया है। इसके अलावा दिव्यांग गौरव सम्मान आदि अनेक सम्मान सम्मान प्राप्त कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि भगवान ने ही हमें जिन गुणों से नवाजा है, उन्हें निखारा है। यंत्रवत कार्य करने के बजाय स्वयं को प्रसन्न रखने के लिए काम करना है। आपको अपना परिवेश अपने आप प्रसन्न मिलेगा। दूसरों शब्दों में हर काम को प्रसन्नता से करें, अपनी क्षमता का पूरा उपयोग करें। आपकी मेहनत देखकर भगवान स्वयं सफलता के लिए द्वार तक ले जाएंगे। कुल मिलाकर हमको मेहनत करना है और आगे बढ़ना है। धन्यवाद।